तो आई एक नई वराइटी के questions देखते हैं वो होंगे हमारे at least type of questions जिसमें हमें कहा गया है कि ऐसे DFS डिजाइन करिए जहां पर at least एक A हो ठीक है at least minimum 1 A तो होना ही चाहिए उस string के अंदर which means मैं यहां पर यह कहना चाहरा हूं कि A B this is accepted, A A B this is also accepted B B this is not accepted, कि यह नहीं accept होगी because इसमें एक भी A नहीं है minimum 1 A तो होना ही चाहिए तो इन types की problems को हम यहां पर देखेंगे तो सबसे पहले minimum 1 चाहिए that means 1 A का आप यहां पर transition बनाए Q not state जो कि हमानी start state थी इसके बाद हमने 1 A पढ़ा then उसके बाद हम कहां पर पहुँच जाएंगे final state पर पहुँच जाएंगे ठीक है, इसके बाद कुछ भी आए चाहे A आए, चाहे B आए ठीक है, हमने वो condition satisfy कर ली है इसलिए हम यहां पर permanent accept state में पहुँच गए है ठीक है, this is fine और यहां पर क्या होगा B का आपका self loop रहेगा because B से हमें कोँ मतलब भी नहीं है condition हमारी A से है minimum A के होना चाहिए तो A के का हमने यहां बना दिया आप जब starting में हमने एक बर भी यह पढ़ लिया हम final state पर पहुँच गए और उसकर कुछ भी आएगा तो हम वहाँ पर permanent state में ही रहेंगे तो इस तरह से आपका यह DFA बनेगा यहां पर आप देख सकते हो there is no trap state ठीक है no trap state यह एक important चीज है तो at least type वले questions में कोई भी आपकी trap state नहीं होगी और important बात यहां पर देखे कि number of states यहां पर किती रहेंगी number of states आपकी रहेंगी जो भी आपकी length होगी ठीक है n plus 1 यहां पर आपकी length किती रहेंगी minimum at least 1 length आपकी 1 थी ठीक है ना तो 1 plus 1 2 states होनी चाहिए नीथी और exactly आप देख सकते हो 2 states यहां पर हैं हमारी तो n plus 1 states रहेंगी where n is the length कि कितनी at least जो हमारी वहां पर condition लेख होगी उसके according ठीक है तो इस तरह से questions होंगे at least वाले आईए at least इसी के बाद हम देखते हैं आप कौन सी exactly 1 अभी हमने at least 1 वाला देख रहा था that means इसके बाद हम देखेंगे exactly 1 और उसके बाद फिर हम देखेंगे at most 1 ठीक है तो आईए next वाला देखते हैं exactly 1 वाला